ॐ सत्यं बृहत् ऋतमुग्रं दीक्षा तपो ब्रह्म यज्ञः पृथिवीं धारयन्ति। सा नो भूतस्य भव्यस्य पत्न्यूरुं लोकं पृथिवी नः कृणोतु। देखिए, अगर देश को हम फिर से सोने की चिड़िया बनाना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा? कुछ गुणों को धारण करना पड़ेगा, जैसे कि सत्य, बृहद सत्य, अर्थात कभी वो सत्य डिगे नहीं, ऐसा हमको बनना पड़ेगा, ऐसा संविधान बनाना पड़ेगा, ऐसा कानून बनाना पड़ेगा जो असत्य का नाश कर सके, सत्य की स्थापना कर सके। और रित, रित माने जो सत्य कभी बदलता नहीं है, वो रित है। ये सूर्य, ये हमेशा पूर्व से उदय होता है, ये क्या है? रित है। और अभी बारह बजा है, ये सत्य है। एक बज गया तो फिर बारह खत्म, एक बजना दो बजना, ये सत्य है ना, लेकिन रित नहीं है, ये बदल रहा है। तो सत्य क्या है? आज बुधवार है मान लीजिए, कल गुरुवार होगा, शुक्रवार, ये भी सत्य तो है लेकिन रित नहीं है। रित क्या है? आज सुबह से शाम तक आज दिन है, तो दिन तो हर दिन दिन है, ये रित है। तो रित माने जो बदले नहीं, तो वेद ज्ञान ये रित है। ऋतम च सत्यं च भिद्धा तपसोध्यायत बोलते हैं ना, तो वेद का ज्ञान चाहिए जो रित है, बदलने वाला नहीं है, उसका संविधान चाहिए। और दीक्षा माने पर्याप्त योग्यता चाहिए, पात्रता चाहिए, जो राजा में हो, आज के एमपी एमएलए में हो, वेद दर्शन उपनिषद इन सब के जाता हो, ऐसी उन्हें पात्रता हो, योग्यता हो, ब्रह्मचर्य का उसमें बल हो, पर्याप्त तप हो, और ब्रह्म की उपासना करने वाले हों, यज्ञ करने वाले हों, ये सब पृथ्वी को धारण करते हैं, राष्ट्र को धारण करते हैं। तो जिस जिस राष्ट्र में सत्य हो, रित हो, पर्याप्त योग्यता हो, दीक्षा हो, तपस्या हो, ब्रह्म की उपासना हो, वेद के ज्ञान का अध्ययन अध्यापन पठन पाठन हो, यज्ञ का अनुष्ठान हो, वो देश सोने की चिड़िया कहलाता है। पहले ऐसा ही था हमारा देश, जो भूतकाल में, भविष्य काल में, वर्तमान काल में, तीनों कालों में सबकी सुरक्षा करने में समर्थ हो। और इसके लिए हमें वेद के शरण में आना पड़ेगा।
धर्म के शरण में आना पड़ेगा। तो जिस देश में वास्तव में वैदिक धर्म है, वैदिक धर्म का प्रचार प्रसार है, वेद के अनुसार सबका आचरण है, जीवन है, तो वो देश सोने की चिड़िया कहला सकता है। तो इसके लिए हमें स्वाध्याय, साधना, सत्संग, संयम, माता पिता, गुरु, आचार्य, इनकी सेवा, गौ माता की सेवा, ये सब चाहिए। गौ हत्या बंद हो, प्राणी मात्र की रक्षा हो, और चोरी डकैती सब बंद हो, यह बलात्कार हत्या सब बंद हो। इसके लिए कठोर कानून व्यवस्था चाहिए। राजा को भी ब्रह्मचारी मजबूत होना चाहिए और ईश्वर में श्रद्धा होनी चाहिए और वेद के अनुसार वो राज्य करने वाला होना चाहिए। तो इस प्रकार से सत्यवादी जितेंद्रिय धर्मात्मा जब राजा होता है तो देश को वो सोने की चिड़िया कर देता है। और इसके लिए उसको गुरुकुल में पढ़ना चाहिए। गुरुकुल में पढ़ा ब्रह्मचारी तपस्वी होता है, संयमी होता है, ब्रह्मचारी होता है। स्कूल वाला काम नहीं कर सकता है वो। तो गुरुकुल का पठन पाठन चाहिए। संस्कृत की आज सब जगह मांग हो रही है, तो संस्कृत का पठन पाठन होना चाहिए। संस्कृत के आधार पर ही हम देश को सोने की चिड़िया बना सकते हैं, विश्व गुरु बन सकते हैं। तो संस्कृत का प्रचार प्रसार पर्याप्त होना चाहिए और वैदिक प्राचीन भारतीय संस्कृति की स्थापना करनी चाहिए। तो इस प्रकार से देश को हम सोने की चिड़िया कर सकते हैं। ओम शांति, ओम शम।